गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, और पौने चार बजे हैं। थोड़ा सा आजकल लेट चल रही हूँ मैं, क्योंकि रात को थोड़ा सा लेट हो जाता है, क्योंकि मैंने कहा ना नेगेटिव पैटर्न बहुत जल्दी बन जाते हैं। और उसके बाद जो साफ़ सफाई का ट्राईपॉड मैं ऊपर ही भूल आई हूँ, तो फ़ोन को जैसे तैसे अटका के यहाँ हाथ में फ़ोन लेके सफाई कर रही हूँ। वो तो शुक्र है कि अभी कोई उठा नहीं है इसलिए। उसके बाद पानी पीने का कार्यक्रम, खैर ट्राईपॉड अभी थोड़ी देर में लेके आ जाऊँगी, नहीं तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है ट्राईपॉड के बिना। और उसके बाद चार बज चुके हैं और उसके बाद थोड़ी सी एक्सरसाइज, और ये थोड़ी सी एक्सरसाइज अभी करती हूँ, फिर उसके बाद थोड़े थोड़ी देर बाद जब पूजा वूजा करके आती हूँ, थोड़े बहुत, ज़्यादा नहीं, थोड़े बहुत योगासन और जो प्राणायाम वगैरह होता है वो धीरे धीरे एक्सरसाइज बढ़ाऊँगी, इंक्रीज़ करूँगी, क्योंकि वैसे मैंने अभी छोड़ दिया था क्योंकि गर्मी बहुत थी इसलिए। और ये वाला जो वॉल पुशअप, ये थोड़े जो शोल्डर ब्लेड्स हैं थोड़े शार्प हो जाए। <laughs> और उसके बाद थोड़ी देर मैं बैठी थी, साढ़े चार बज गए, एक्सरसाइज वगैरह के बाद थोड़ी देर बैठी थी, क्योंकि गर्मी तो मुझे दुनिया में सबसे ज़्यादा ही लगती है। उसके बाद पोछा का कार्यक्रम सिर्फ नीचे लगा रही हूँ, ऊपर वाले फ्लोर पे नहीं लगाऊंगी अभी, बाद में लगाऊंगी। वैसे भी आज लेट उठी हूँ तो इसलिए अभी लगाने का कोई मतलब नहीं बनता, नहीं तो और लेट हो जाऊँगी। क्या आप लोगों में से कुछ लोगों के साथ ऐसा होता है कि आपको आलस भी नहीं आता, लेकिन कुछ दिन आप सही से काम कर लेते हैं, जो भी आपका रूटीन है, चाहे जॉब करते हो, ऑफिस जाते हो, टाइम टेबल से कुछ दिन आप सही से काम कर लेंगे, और कुछ दिन आप, कुछ दिन के बाद है ना बिल्कुल आपका मन नहीं करेगा, ना आपको कोई बॉडी में वीकनेस लगेगी, ना आलस आएगा, लेकिन फिर भी आपका मन नहीं करेगा, आपको लगेगा छोड़ो अब ये ये नहीं करना। अगर आपको ऐसा लगता है ना तो आप नए नहीं हैं, बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है, बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा होता है। और पाँच बजने वाले हैं और मैं नहा के अब आ चुकी हूँ, नहा के आने के बाद का टाइम है, सवा पाँच बजने वाले हैं। और मैंने सोचा कि आज मुझे पाव भाजी बनानी है, तो मैं सोच रही हूँ कि जब तक कमल जी आते हैं ऊपर से तब तक मैं किचन का थोड़ा सा वो कर लूँ, सब्जियाँ वगैरह बॉईल करने के लिए रख दूँ एटलीस्ट, क्योंकि बॉईल करने के लिए तो आके ही चढ़ाऊँगी मंदिर से आके। और कल यश ने रात को पाव वगैरह मंगाया था, उसने मुझसे पूछा था सारी सब्जियां हैं, तो मुझे लगा कि कमल जी शायद लेके आए होंगे, तो लौकी वगैरह कुछ भी नहीं था, जो था टमाटर, शिमला मिर्च और चुकंदर। चुकंदर कलर के लिए डाल रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ, क्योंकि ज़्यादा डालने पे तो यश को क्रोध आ जाता है <laughs> मतलब वो नाराज़ हो जाता है। साढ़े पाँच बजे मंदिर गई, पौने छः बजे मंदिर से आ गई। और उसके बाद फिर ये कुकर चढ़ा के थोड़ी देर के लिए मैं कूलर के आगे जो बैठने का है वो तो बैठी, और जब तक कुकर में सीटी लगेगी, पाँच छः सीटी लगेगी, तब तक मैं सब्जियां कट कर लेती हूँ और उसके अलावा पानी वानी भर लूँगी। और वैसे मैं और दिन थोड़ी ज़्यादा देर बैठती थी, लेकिन अभी थोड़ा सा मैंने सोचा जल्दी निपटा लूँ, नहीं तो लेट हो जाएगा। तो छः बीस हो चुके हैं, अब मैं जा रही हूँ फर्स्ट फ्लोर पे, फर्स्ट फ्लोर पे कह रही हूँ छत पे। और यहाँ यश को उठाने के बाद अब मैं जा रही हूँ ऊपर, क्योंकि यश को उठाने का भी ना एक चैलेंजिंग काम होता है। <laughs> उसका अलार्म बजता रहता है, वो अलार्म लगा के सोता है, अलार्म बजता रहता है, बजता रहता है, लेकिन जब तक उठाओ ना तब तक उठेगा नहीं, अलार्म बंद कर करके। अलार्म के साथ यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है।
तो जब तक बारह मिनट है तब तक ऊपर जाती हूँ और ऊपर पानी डालने की ज़रूरत नहीं। और ये प्लांट जो था ना, ये हमने जंगली पौधा सोचा था, पता नहीं क्या है, जंगली ही लग रहा है, लेकिन इसको ऐसे ही मतलब बढ़ने दिया तो इसमें छोटे छोटे फ्लावर्स आ रहे हैं। और ये फ्लावर्स अभी कमल जी ने पूजा के लिए तोड़ चुके हैं सारे, तो उसके बाद मतलब ठीक ठाक है। अभी जैसे बरसात हो जाती है ना, पौधों के लिए सबसे अच्छा होता है। तो चलिए हम वापस से उसी टॉपिक पे आ जाते हैं। तो जैसे कि मूड स्विंग्स होते हैं तो उसमें ये होता है ना कि बिल्कुल भी हमारा मन नहीं करता वो, वो सेम काम करने का। और ये उन लोगों के साथ होता है ना जिन लोगों का जैसे कि खास करके अमावस्या और पूर्णिमा के आसपास ज़रूर होता होगा, क्योंकि जिनका चंद्रमा थोड़ा वीक होता है। और अगर हम जॉइंट फैमिली में रहते थे ना, तो जॉइंट फैमिली में ये होता था, ये कड़ी पत्ता तोड़ रही हूँ, जॉइंट फैमिली में ये होता है कि उसमें हमारे साथ बहुत सारे लोग रहते हैं। तो ये तो आपने नोटिस किया होगा ना कि जैसे कि आप गर्म बर्तन ठंडे बर्तन एक साथ रख दो तो एक दूसरे को इन्फ्लुएंस करते हैं। जो गर्म बर्तन है वो थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, ठंडा बर्तन थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, और नीचे आके थोड़ा बहुत प्राणायाम और योगा वगैरह मैं करूँगी। तो उसी तरीके से जो घर में बहुत सारे मेंबर रहते हैं ना, तो सबकी अलग अलग एनर्जी होती है, वो हमें इम्पैक्ट करती है। खास करके अगर पेरेंट्स वगैरह हो तो उससे बहुत ज़्यादा हद तक हम मूड स्विंग्स वगैरह से बचते हैं। लेकिन जब हम न्यूक्लियर फैमिली में रहते हैं ना, तो जो हमारे अपने प्लैनेट्स होते हैं वो ज़्यादा पावरफुल होते हैं, वो ज़्यादा असर करते हैं, क्योंकि बच्चे तो वैसे भी छोटे होते हैं। तो मूड स्विंग्स जिन लोगों को होता है और जैसे सब कुछ आपका सही है, बिल्कुल कोई आलस नहीं आ रहा, कुछ नहीं आ रहा, फिर भी काम करने का मन नहीं कर रहा, फिर भी टाइम पे नहाने का मन नहीं कर रहा, फिर भी लंच पैक करने का मन नहीं कर रहा, ऑफिस जाने का भी कई बार मन नहीं करता। तो इसके लिए वैसे रेमेडीज़ बहुत सारी हैं और रेमेडीज़ आप अलग अलग रेमेडीज़ हर इंसान के लिए अलग अलग काम करता है। लेकिन मैं आपको एक बहुत ही सीक्रेट रेमेडी बता रही हूँ और इतना इफ़ेक्टिव है ना कि आप सोच नहीं सकते। ये सीक्रेट भी है और बहुत ईजी रेमेडी है कि आप इसको बहुत ईजीली यूज़ कर सकते हैं, बहुत ईजीली अप्लाई कर सकते हैं अपनी लाइफ में। और इसके लिए आपको अगर टाइम नहीं है ना तो उसके लिए भी बहुत ईजी सोल्यूशन है। जी हाँ, मैंने अभी कुछ टाइम से जैसे कि आ, मतलब अभी कई साल, कितने दो तीन साल से मैं थोड़ा बहुत ये सब चीज़ें भी देख रही हूँ कि कौन सा मंत्र कैसे काम करता है, कौन सा कवच कैसे काम करता है और कौन से जो भी चीज़ें हैं इस टाइप की वो किन चीज़ों पे काम करता है और वो किस तरीके से काम करता है, उसका क्या रिज़ल्ट है। तो मैंने ये देखा है कि जो नारायण कवच है ना, नारायण कवच आपको मिल जाएगा ऑनलाइन, आप सर्च करोगे नारायण कवच, ये नौ से दस मिनट का है। तो आप चाहो तो थोड़ी सी स्पीड आप इंक्रीज़ कर सकते हो, वन पॉइंट टू फाइव पे भी कर सकते हो। तो नारायण कवच सुनने से क्या होता है कि मैंने ये चीज़ नोटिस की है कि जैसे मूड स्विंग होता है या आप जैसे अपने गोल से फोकस आपका हटता है, आपको वो काम करने का मन नहीं करता जो रेगुलर आप करते हो, तो वो वापस से आप उसी ट्रैक पे आ जाते हो। और ये उसमें जो मैंने सब्जी में ना बाद में जो पाव भाजी मसाला है वो डाला था, उसमें प्याज लहसुन बिना वाला डाला था। और पाव को सेकने के लिए थोड़ा सा बटर के साथ ये सब सब्जी वगैरह डाल के सेकने से ज़्यादा अच्छा होता है। जैसे मैंने वो नारायण कवच का बताया ना, तो बहुत लोगों को ये भी होगा कि हमारे पास नौ दस मिनट नहीं होते, हमारे पास छोटे बच्चे हैं, हम ऑफिस जाते हैं, या बहुत तरह की प्रॉब्लम्स यार, चक्कर क्या है कि ना हम जो चीज़ अगर हमें इंपॉर्टेंट लगती है हम उसको फॉलो करते हैं, नहीं लगती है हम उसको बहाने ढूंढते हैं। तो खैर आप बहाने भी ढूंढो ना तो भी मैं आपको सोल्यूशन बता रही हूँ। आपके पास ब्लूटूथ या हेडफोन ईयरफोन कुछ तो होगा, ये सबके पास ही होता है।
तो वो आप कान में लगा लो खाना बनाते समय, या कुछ ऐसा काम करो जहाँ पे आप वो आवाज़ सुनो तो आपको दिक्कत ना हो। और ये हमारा आज का ब्रेकफास्ट है, तो आप वो कान में लगा लो, लेकिन शर्त एक है, और ये कमल जी पतीले में चाय बना रहे हैं, तब तक इसको जलाते रहेंगे <laughs> जब तक ये दो लोगों की ना बच जाए। उसके बाद बर्तन कांड मेरा। तो आप इसको कान पे लगा लो, ब्लूटूथ, ईयरफोन, हेडफोन जो है आपके पास, और खाना बनाते समय। लेकिन शर्त ये होती है कि आप जो इसको सुनोगे ना, एक एक शब्द है ना, उस पर आपको फोकस करना है। ये नहीं कि आपने कान में लगा लिया लेकिन आप कुछ और सोच रहे हो, बस यही शर्त होती है, तब वो चीज़ आपके ऊपर इफ़ेक्ट करती है। क्योंकि शब्दों का ना हमारे ऊपर, हमारी वाइब्रेशन के ऊपर बहुत असर पड़ता है। तो जैसे ही आप ये सुनोगे ना, तो आपकी वाइब्रेशन चेंज होने लग जाएगी, क्योंकि बहुत तरह की एनर्जी हमारे आसपास होती है और बहुत तरह के लोगों से हम इन्फ्लुएंस होते हैं, खास करके जिनका मून वीक होता है तो बहुत जल्दी इन्फ्लुएंस हो जाते हैं, बहुत जल्दी मोटिवेट भी हो जाते हैं, डीमोटिवेट भी हो जाते हैं। तो इसके लिए ये कवच जो है ना, बिल्कुल रामबाण औषधि की तरह काम करता है और ये ट्राइड एंड टेस्टेड चीज़ है। और अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम लगती है ना, तो प्लीज़ इसको ट्राई करके देखें, क्योंकि जो भी कुछ मैं आपको बता रही हूँ ना, तो मैं आपको ट्राई करके और मुझे जिसके बारे में सही में पता है कि ये सही में काम करता है, वही चीज़ बताती हूँ। तो इसमें आपका कुछ नहीं लगेगा। और हाँ, इसमें ये नहीं होता है कि जो शब्द होते हैं ना, उनकी वाइब्रेशंस जो होती हैं उसके हिसाब से ही काम करता है। तो आप इसको मेडिसिन की तरह भी वो कर सकते हो कि जैसे कुछ लोगों को लगेगा हम ये नहीं सुन सकते या जो भी, तो आप अगर चाहो सुनना तो उसमें सुन सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है यार, क्योंकि दवाई तो हम खा ही लेते हैं ना, उसमें हम ये थोड़ी ना देखते हैं दवाई किसने बनाई है नहीं बनाई है। नहीं तो मून से रिलेटेड रेमेडी आप किसी एस्ट्रोलॉजर को दिखा के अपना चार्ट वो आप कंसिडर कर सकते हो। लेकिन ये चीज़ जो है ना, ये इमीडिएटली वर्क करता है। दिन में आप एक बार सुन सकते हैं, और अगर आपको ज़्यादा लगता है ना मूड स्विंग का, तो आप दो बार भी सुन सकते हैं, कान में लगा के आराम से सुन सकते हैं। बस शर्त यही होती है कि जो चीज़ आप सुन रहे हैं ना, ये आपके बिल्कुल ही दिमाग में एक एक शब्द जाना चाहिए, एक एक शब्द पे आपका फोकस होना चाहिए। और जैसे कि हर कोई संस्कृत में पाठ नहीं कर सकता, हर किसी की संस्कृत अच्छी नहीं होती है, इवन कि मुझे भी संस्कृत पढ़ने में बहुत प्रॉब्लम होती है। तो मैंने नोटिस किया ना कि अगर हम कोई चीज़ ऐसे पढ़ते हैं ना, जैसे कि कोई भी कवच, कोई भी चीज़, तो वो चीज़ अगर हम ध्यान दे के नहीं पढ़ते हैं और अगर हम ऐसे ही पढ़े जा रहे हैं और दूसरा बंदा है वो ध्यान दे के सुन रहा है, तो जो ध्यान दे के सुन रहा है ना, वो चीज़ ज़्यादा काम करती है। तो मतलब सबसे बड़ी चीज़ है कि मतलब आपको वो चीज़ एकदम ध्यान से सुननी है, और आप काम करते हुए भी कर सकते हो, जैसे किचन में खाना बनाते हुए, तो उससे और अच्छा क्या हो सकता है कि खाना बनाते हुए आप अच्छी चीज़ सुन रहे हो। इससे तो आपके वैसे भी नेगेटिव थॉट्स नहीं आएंगे, और खाना बनाते समय हमेशा अच्छा, हमेशा अच्छा ही सोचना चाहिए। और ये जो सेटी मैं अंदर ले आई ना बाहर वाली, उसके ऊपर ये कुशन मैंने लगा दिए।
वेलकम बैक फ्रेंड्स, मेरा काम हो चुका है और आज लंच में ज़्यादा कुछ नहीं, बस खिचड़ी बनानी है। और ये जो प्लांट है ना, इसका जो जो स्टैंड था, जो प्लांटर था ना, उसका मैंने साफ़ करके रखा था और <laughs> मुझे मिल नहीं रहा, तो उसके लिए मैं कमल जी को पूछ रही हूँ और वो कह रहे हैं कि होगा कहीं पे या दे दिया होगा किसी को, किसी को क्या दिया होगा, कूड़े वाले को दे दिया होगा गलती से। तो मैं ढूंढूंगी, अगर ऊपर वाले फ्लोर पे होगा तो होगा, <laughs> नहीं तो फिर चला गया होगा। और ये बहुत ही अच्छा इसके साथ प्लांटर है, इसके साथ नहीं है, मैंने मतलब मैंने अलग से सारा कुछ मंगवाया था। और आज मैंने शाम का भी काम कर लिया है, जो डस्टिंग वगैरह का काम था, जैसे कि मैं शाम को नहाने के पहले थोड़ी देर जो एक्स्ट्रा कुछ काम होता है साफ़ सफाई का वो कर लेती हूँ, तो आज मैं शाम का भी नहीं करूँगी। आज मेरे पास बस टाइम ही टाइम है। अभी थोड़ी देर बाद लंच बनाऊँगी एक घंटे बाद, और उसके बाद लंच के बाद बर्तन वर्तन निपटा के देखूँगी थोड़ा बहुत अपने जो कबर्ड है उसको अगर टाइम मिला तो सही करूँगी। और उसके बाद जो शाम का है, शाम को बस डिनर बनाना होगा। और मतलब एक्स्ट्रा साफ़ सफाई का काम आज नहीं करूँगी और, क्योंकि आज मैंने अभी का ही कोटा पूरा, अभी कोटा पूरा कर लिया उसका। तो चलिए इस ब्लॉग में इतना ही, मिलती हूँ आपसे किसी नई वीडियो में या किसी नए ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।